तेश भर में सबसे भरष्टाचारी नेताओं को मोधी जी ने अपनी पार्टी में शामिल करवा लिया मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या इस प्रकार की राजनीती से आप सहमत हो क्या आपने कभी ऐसी बीजेपी की कल्पना की थी क्या आपने कभी मोधी जी से ये सब ना करने के लिए बोला जेपी नड़ा जी ने लोगसभा चुनाव के दोरान उन्होंने कहा कि बीजेपी को अब आरेसेस की जरूरत नहीं है जिस बेटे को प्रधान मंत्री बनाया आज वो बेटा पलट के मां को अपनी आँखे दिखा रहा है मत्री तुल्य संसा आरेसेस आज वो बेटा अपनी मत्री तुल्य संसा को आँखे दिखा रहा है आरेसेस वाले कहते हैं हम राष्ट्रवादी हैं आरेसेस वाले कहते हैं हम देश भकते हैं आज मैं पूरे सम्मान के साथ RSS के प्रमुख है श्री मोहन भागवजी मैं पूरे सम्मान के साथ मोहन भागवजी से पांच प्रशन पूछना चाहता हूँ और आपका समर्थन चाहता हूँ अगर मैं कोई गलत प्रशन पूछ हो तो बता देना और सही प्रश्ण पूछो तो मैं आपसे हाथ खड़ा करवा के पूछूँगा मेरा पहला प्रश्ण है मोहन भागवजी से जिस तरह मोधी जी देश भर में लालच देके या EDBi, ED और CBI की धमकी देके डराके दूसरी पार्टी के नेताओं को तोड़ रहे हैं पार्टी यां तोड़ रहे हैं, सरकारें गिरा रहे हैं क्या ये देश के लिए सही है मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप नहीं मानते कि ये भारतिय जन्तंत्र के लिए हानिकारक है पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए मोन भागवजे मेरा दूसरा प्रशन है उनसे देश भर में सबसे भरष्टाचारी नेताओं को मोदी जी ने अपनी पार्टी में शामिल करवा लिया जिन नेताओं को कुछ दिन पहले मोदी जी ने खुद सबसे भरष्टाचारी बोला जिन नेताओं को अमिट शाजी ने खुद भरष्टाचारी बोला कुछ दिन के बाद उनको बीजेपी में शामिल करा लिया मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या इस प्रकार की राजनीती से आप सहमत हो क्या आपने कभी ऐसी बीजेपी की कलपना की थी पूछना चीए की नहीं पूछना चीए मोहन भागवजी से मेरा तीसरा प्रशन है मोहन भागवजी से बीजेपी आरेसेस की कोक से पैदा हुई है की नहीं कहा जाता है ये देखना RSS की जिम्मेदारी है कि BJP पथभरष्ट ना हो मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप आज की BJP के इन कदमों से सेहमत हैं क्या आपने कभी मोधी जी से ये सब ना करने के लिए बोला मोहन भागवजी बताएं कि क्या आपने मोधी जी को ये सब गलत हरकते करने से रोका कभी पूछना सी है नहीं पूछना जी है मेरा चौथा प्रेशन है मोहन भागवजी से JP नड़ा जी ने लोगसभा चुनाव के दोरान उन्होंने कहा कि BJP को अब RSS की जरूरत नहीं है RSS BJP की मा समान है है कि नहीं है क्या बेटा इतना बड़ा हो गया कि मा को आखे दिखाने लग गया क्या बेटा इतना बड़ा हो गया कि आज मा को आखे दिखाने लग गया जिस बेटे को पाल पोस्ट के बड़ा किया जिस बेटे को प्रधान मंत्री बनाया आज वो बेटा पलट के मा को अपनी आँखे दिखा रहा है मात्र तुल्य संसा RSS आज वो बेटा अपनी मात्र तुल्य संसा को आँखे दिखा रहा है मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ जब नड़ा जी ने ये कहा तो आपके दिल पे क्या गुजरी आप जड़ा बताईए इस देश को क्या आपको दुखनी हुआ मैं RSS के हर कारे करता से पूछना चाहता हूँ जब नड़ा जी ने कहा कि हमें RSS की जुरूरत नहीं है क्या RSS के हर कारे करता को दुख नहीं हुआ मेरा पांचवा प्रशन मोहन भागवजी से मैं कहना चाहता हूँ आप ही लोगों ने मिलके कानून बनाया था कि 75 साल के होने पे कोई भी व्यक्ति रिटायर होगा इस कानून के तहट आडवानी जी को रिटायर कर दिया मुरली मनोर जी जैसे बड़े बड़े नेताओं को रिटायर कर दिया बीसी खंडूरी जी को रिटायर कर दिया कलराज मिश्र को रिटायर कर दिया शांता कुमार को और पता नहीं कितने लोगों को रिटायर कर दिया अब हमित्शा जी कह रहे हैं कि ये नियम मोदी जी पे लागू नहीं होगा तो मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप इससे सहमत हो कि जो नियम आडवानी जी पे लागू हुआ वो मोदी जी पे लागू नहीं होना चाहिए